दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे 32 इंच टीवी के बारे में और साथ में हम 32 इंच टीवी से रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, जैसे 32 inch TV mostly HD ready supports के साथ ही क्यों आते हैं, 32 इंच टीवी सेगमेंट में टॉप ब्रांडेड टीवी लेना सही रहता है या फिर बजट टीवी लेना सही रहता है, और ये भी जानेंगे कि इस समय टॉप फाइव बेस्ट 32 inch TV कौन से हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं 32 इंच टीवी लेने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में। तो उनमें पहला है रेजुलेशन। एच डी चैनल या एच डी चैनल के बारे में हम लोग तो जानते ही हैं, लेकिन 32 इंच टीवी में कौन सा रेजुलेशन सपोर्ट करता है ये जानना बहुत ज़रूरी है। रेजुलेशन का सिंपल मीनिंग है number of pixels in row into number of row. H D channel का रेजुलेशन होता है seven twenty into four eighty. H D channel का रेजुलेशन होता है one zero eight zero into seven twenty. Full H D channel का रेजुलेशन होता है one nine two zero into one zero eight zero और फोर के चैनल का रेजुलेशन होता है three eight four zero into two one six zero. H D channel के पिक्चर्स का पिक्सल कम होते हैं, वहीं एच डी चैनल के पिक्चर में कंपैरेटिवली ज़्यादा होते हैं। ज़्यादा पिक्सल्स की वजह से एच डी चैनल में ज़्यादा क्लियरिटी हमको देखने को मिलती है, लेकिन इसी एच डी चैनल को आप बड़े साइज़ के टीवी पर देखेंगे तो वो भी बहुत ज़्यादा डल या बेसिक सा लगने लगेगा। इसलिए 32 इंच टीवी एच डी और एच डी चैनल देखने के लिए एक परफेक्ट साइज़ है, क्योंकि इसमें पिक्चर फटी हुई दिखाई नहीं देती है और एच डी चैनल का प्रॉपर मज़ा इन टीवीज़ में ही देखने को मिलता है। आपके मन में ये सवाल आता होगा कि फिर बड़े साइज़ के टीवी जैसे 40 या 55 इंच में एच डी चैनल क्लियर कैसे दिखाई देते हैं। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि बड़े साइज़ के टीवीज़ में एच डी चैनल क्लियर दिखाई देते हैं और उसके लिए टीवी का प्रोसेसर सॉफ्टवेयर की मदद से उस पिक्चर को अप स्केल करता है, इसीलिए बड़े टीवीज़ की कॉस्ट थोड़ी बढ़ जाती है। 32 इंच टीवी में ज़्यादातर आपको एच डी रेडी सपोर्ट मिलता है, जिसे एच डी रेडी भी कहा जाता है। अब 32 इंच टीवी पर 4K रेजुलेशन सपोर्ट वो देते तो भी पिक्चर की क्वालिटी में बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट डिफरेंस आपको महसूस नहीं होता, क्योंकि टीवी का साइज छोटा है, इसीलिए 32 इंच टीवी पर ब्रांड एच डी रेडी सपोर्ट देते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है फीचर्स एंड कलर टेक्नोलॉजी। हर ब्रांड अपने टीवीज में अलग अलग टेक्नोलॉजी यूज़ करता है। फॉर एग्जाम्पल, सोनी यूज़ करता है लाइव कलर, सैमसंग यूज़ करता है प्योर कलर। इन टेक्नोलॉजीज के पीछे होते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम और प्रोसेसर की वर्किंग, साथ ही साथ कंपनीज की सालों से लगी आर एन डी डिपार्टमेंट। अगर आप ओ टी टी प्लेटफॉर्म पर कंटेंट देखते हैं तो आपके टीवी में एच डी आर टेन का सपोर्ट तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कॉन्ट्रास्ट रेशियो एंड ब्राइटनेस। अच्छी ब्राइटनेस कलर्स को और भी ज़्यादा बूस्ट देते हैं, लेकिन अच्छा कॉन्ट्रास्ट रेशियो डार्क एरिया में भी अच्छा डिटेल शो करेंगे। अच्छा कंट्रास्ट रेशियो पिक्चर को और भी ज़्यादा रियलिस्टिक बना देता है। ये रेशियो यूजुअली two thousand is to one, three thousand is to one, five thousand is to one के फॉर्मेट में होते हैं। जितना ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट रेशियो उतना अच्छा पिक्चर क्वालिटी आपके टीवी में दिखेगा।
चौथा इंपॉर्टेंट पॉइंट है number of HDMI and USB ports. TV से सेटअप बॉक्स, साउंड बार्स या गेमिंग कंसोल इतने डिवाइस आप एक साथ कनेक्ट करना चाहते हैं तो उतने HDMI ports आपके टीवी में होने चाहिए और सेम फॉर USB ports. पांचवा पॉइंट है budget versus top brands. Budget brands की टीवीज ऑफ कोर्स काफ़ी अच्छी प्राइस में मिलते हैं और इनफैक्ट उनमें ऑफर्ड फीचर भी काफ़ी टेम्पटिंग लगते हैं, लेकिन उनकी ड्यूरेबिलिटी या क्वालिटी पर हमेशा डाउट रहता है। वहीं टॉप ब्रांड्स पिक्चर क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी देते हैं, लेकिन कॉस्टली भी होते हैं। फॉर एग्जांपल सोनी का 32 इंच टीवी जिस प्राइस में आता है उस प्राइस में तो 43 इंच टीवी आप दूसरे ब्रांड्स का ले सकते हैं। तो इस कंडीशन में आपको कौन सा टीवी चूज करना चाहिए, तो इसका जवाब है वैल्यू फॉर मनी। आप चाहे टीवी पर कम पैसे खर्च करें या ज़्यादा, जितने भी पैसे अपने टीवी के लिए लगाए हैं उतनी वैल्यू टीवी से मिलनी चाहिए। आपको कौन सा टीवी लेना चाहिए इसका टेंशन छोड़ दीजिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको value for money top five best TVs in India 2024 के बारे में बताने वाला हूं, जिसमें picture quality, price, features and durability का प्रॉपर बैलेंस है। तो अब बात करते हैं top five best 32 inch TV in India 2024 की। तो मेरे लिस्ट में नंबर 5 पे आता है TCL 32 inch full HD LED TV. Model number आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यह टीवी फुल एचडी यानी 1080p रेजोल्यूशन के साथ आता है और यह वीए पैनल के साथ आता है। कॉन्ट्रास्ट रेशियो इसमें 4000:1 का है और इसके साथ कॉन्ट्रास्ट रेशियो को बूस्ट करने या डार्क एरिया को और ज़्यादा डार्क दिखाने के लिए माइक्रो डिमिंग का फीचर इसमें है। स्टोरेज की बात करें तो इसमें वन जी बी रैम और एट जी बी इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है। इसमें दो एच डी एम आई और एक यू एस बी पोर्ट दिया है। इसमें 24 वाट के स्पीकर्स मिल जाते हैं विद डॉल्बी ऑडियो सपोर्ट। इसमें बिल्ट इन क्रोमकास्ट और एच डी आर टेन का सपोर्ट भी मिल जाता है, जिससे आप ओ टी टी कंटेंट आराम से देख सकते हैं। इसकी वारंटी की बात करें तो इस पर टू इयर्स की वारंटी मिल जाती है। प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो सबसे पहले कॉन की बात किया जाए तो साउंड में हल्का सा बेस की कमी महसूस होती है, लेकिन यह कोई बहुत बड़ा कॉन नहीं है। प्रोज की बात करें तो फुल एच डी रेजोल्यूशन में एच डी चैनल देखने का मजा कुछ और ही है और एच डी आर टेन का सपोर्ट भी इसमें मिल जाता है। इसके प्राइस की बात किया जाए तो फिलहाल इसका करंट प्राइस है फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास। दोस्तों एक बात बता दूं कि इन सारे प्रोडक्ट्स के प्राइस घटते बढ़ते रहते हैं, तो एग्जैक्ट प्राइस के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए इनके लिंक पर जाकर चेक कर लीजिए। हो सकता है कोई सेल या ऑफर चल रहा हो तो ये आपको कम कीमत पर भी मिल जाएंगे। Top five best 32 inch TV in India 2024 के मेरे लिस्ट में नंबर 4 पे आता है Panasonic 32 inch HD ready TV. Model number आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यह टीवी एच डी रेडी रेजोल्यूशन के साथ आता है, यानी कि इसका रेजोल्यूशन 720p है। इसमें कॉन्ट्रास्ट रेशियो 3000:1 का मिल जाता है और इसमें रिफ्रेश रेट मिलता है 60 हर्ट्ज का। स्टोरेज की बात करें तो इसमें 1.5 पॉइंट फाइव जी बी रैम और सिक्सटीन जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है। कनेक्टिविटी की बात करें तो दो एच डी एम आई पोर्ट्स और दो यू एस बी पोर्ट्स मिल जाते हैं और इसमें three point five M M jack भी दिया गया है। ऑडियो पार्ट्स की बात करें तो 20 वाट्स के स्पीकर मिल जाते हैं। इसमें डॉल्बी डिजिटल और बिल्ट इन क्रोमकास्ट का सपोर्ट भी मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो यह एंड्रॉयड ओएस पर काम करता है।
वारंटी की बात किया जाए तो इस पर वन ईयर की वारंटी मिल जाती है। प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो सबसे पहले कॉन्स की बात करते हैं तो इसमें कभी-कभी हल्का सा लैग महसूस होता है जब इसे ऑपरेट करते हैं। प्रोज की बात करें तो इसकी बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी है और पिक्चर क्वालिटी भी इसमें बहुत अच्छी मिलती है। प्राइस की बात करें तो फिलहाल इसका करंट प्राइस है fourteen thousand nine hundred ninety rupees के आसपास। Top five best 32 inch TV in India 2024 के मेरे लिस्ट में नंबर थ्री पे आता है M I thirty two inch H D ready smart TV. Model number आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यह टीवी एच डी रेजोल्यूशन यानी 720p के साथ आता है। कॉन्ट्रास्ट रेशियो 5000:1 का मिल जाता है। 1.5 जीबी रैम और 8 जीबी इंटरनल स्टोरेज मिल जाती है। इसमें 20 वाट्स के स्पीकर्स मिल जाते हैं और साथ में डॉल्बी ऑडियो और DTS HD का सपोर्ट भी मिल जाता है। H D R ten, Dolby Vision, H L G और मीरा कास्ट का सपोर्ट भी इसमें दिया गया है। यह टीवी एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम पर रन करता है। वारंटी की बात करें तो इस पर one year on product and one year additional warranty on panel दी जाती है। प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो सबसे पहले कॉन की बात करते हैं। इसमें सारे फीचर्स देने के साथ अगर टीवी ने फुल एच डी रेजोल्यूशन दिया होता तो यह एक परफेक्ट टीवी होता। प्रोज की बात करें तो इसमें लगभग सारे रिक्वायर्ड फीचर मिल जाते हैं। पिक्चर क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। सेटअप बॉक्स चैनल के साथ साथ ओटीटी कंटेंट देखने के लिए भी यह टीवी परफेक्ट है। इसके प्राइस की बात करें तो फिलहाल इसका करंट प्राइस है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। Top five best 32 inch TV in India 2024 के मेरे लिस्ट में नंबर दो पे आता है Acer 32 inch H D ready QLED TV. Model number आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें एच डी रेडी रेजोल्यूशन है, लेकिन यह क्यूलेड वी ए पैनल के साथ में आता है। इसमें कलर्स थोड़े और बूस्टअप यानी पॉप आउट होते हुए दिखेंगे। कॉन्ट्रास्ट रेशियो है five thousand is to one का, जो कि बहुत ही अच्छा है। स्टोरेज की बात करें तो वन पॉइंट फाइव जीबी का रैम और सिक्सटीन जीबी का स्टोरेज मिलता है। ऑडियो क्वालिटी की बात करें तो इसमें थर्टी वॉट्स के स्पीकर्स मिलते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। कनेक्टिविटी ऑप्शन में दो एच डी एम आई और दो यू एस बी पोर्ट्स मिल जाते हैं। गूगल टीवी और बिल्ट इन क्रोमकास्ट का सपोर्ट के साथ साथ एच डी आर टेन और डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट भी मिल जाता है। वारंटी की बात करें तो इस पर टू ईयर्स की वारंटी मिल जाती है। प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो सबसे पहले कॉन्स की बात किया जाए तो इस ब्रांड का आफ्टर सेल सर्विस उतना अच्छा नहीं है। प्रोज की बात करें तो पिक्चर क्वालिटी बहुत अच्छी मिलती है, कलर्स ब्राइट देखने को मिल जाते हैं। इसमें थर्टी वॉट्स का स्पीकर काफ़ी अच्छा है। ओ टी टी प्लेटफॉर्म देखने के लिए एच डी आर टेन का सपोर्ट भी मिल जाता है। इसके प्राइस की बात करें तो फिलहाल इसका करंट प्राइस है fourteen thousand nine hundred ninety nine rupees के आसपास। Top five best 32 inch TV in India 2024 के मेरे लिस्ट में नंबर वन पे आता है L G thirty two inch H D ready smart TV. Model number आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। यह भी एच डी रेडी रेजोल्यूशन यानी सेवन ट्वेंटी पी के साथ आता है और इसमें कॉन्ट्रास्ट रेशियो इलेवन हंड्रेड इस टू वन का मिलता है। इसमें सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। स्टोरेज की बात करें तो वन पॉइंट फाइव जीबी रैम और एट जी बी इंटरनल स्टोरेज मिल जाता है। कनेक्टिविटी की बात करें तो दो एच डी एम आई और एक यू एस बी पोर्ट मिल जाता है। यह एंड्रॉयड की जगह वेब ऑपरेटिंग सिस्टम पे काम करता है। इसमें ट्वेंटी वाट्स के स्पीकर्स मिलते हैं और इसमें एच डी आर टेन का सपोर्ट भी मिल जाता है।
वारंटी की बात करें तो इस पर वन ईयर की वारंटी मिल जाती है। प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो सबसे पहले कौन की बात करते हैं तो पिछले साल के मॉडल के हिसाब से इस साल इसमें बहुत ज़्यादा मेजर अपग्रेड नहीं हुआ है। प्रोज की बात करें तो पिक्चर क्वालिटी बहुत अच्छी है, कलर्स बहुत अच्छे मिलते हैं और इसमें मैजिक रिमोट भी मिलता है, जिसकी हेल्प से आप इस टीवी को वॉइस कमांड से कंट्रोल कर सकते हैं। इसके प्राइस की बात करें तो फिलहाल इसका करंट प्राइस है sixteen thousand nine hundred ninety nine rupees के आसपास। तो दोस्तों ये थे मेरे तरफ से top five best 32 inch TV in India 2024 की लिस्ट। आपको इनमें से कौन सा अच्छा लगा कमेंट्स बॉक्स में लिखकर जरूर भेजिएगा। ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहें। तब तक के लिए अलविदा, थैंक यू.